जी हाँ, नमस्कार, आपका हमारे इस चैनल पर हार्दिक स्वागत है। अखिलेश यादव उत्तर प्रदेश में 2022 में इन चार फॉर्मूलों के तहत बनाना चाहते हैं सरकार। आपसे आग्रह है कि इन चारों फॉर्मूलों को ध्यान से सुनिएगा, देखिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य कीजिएगा। आपके शेयरिंग कम आ रहे हैं तो आपसे आग्रह है कि फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी साथी हमारे साथ जुड़ सके। सबसे पहले बता दें कि 2022 का ये विधानसभा चुनाव समस्त पार्टियों के लिए बहुत ही अहम है। अखिलेश यादव चार फॉर्मूलों के तहत ये चुनाव लड़ने जा रहे हैं। सबसे पहले बता दें कि अखिलेश यादव और आरएलडी के बीच गठबंधन है। इस गठबंधन के सहारे करीब 240 सीटों पर सेंधमारी इस वक्त अखिलेश यादव कर रहे हैं। चार फॉर्मूले बता दूं, सबसे बड़ा फॉर्मूला है यादव बेल्ट का, दूसरा फॉर्मूला है मुस्लिम बेल्ट का, तीसरा फॉर्मूला है जाट और किसान, किसानों को अपनी तरफ जो आकर्षित करने का, और चौथा फॉर्मूला है ब्राह्मणों से संबंधित। ध्यान से आपके सामने आंकड़ा प्रस्तुत करेंगे किस प्रकार अखिलेश यादव जीत सकते हैं, किस प्रकार उत्तर प्रदेश में फिर से अखिलेश यादव मुख्यमंत्री बन सकते हैं। आपको पता है कि आरएलडी के साथ अखिलेश यादव का गठबंधन है और आरएलडी पार्टी का जो जनाधार है वो किसानों के साथ है। जाट बहुल क्षेत्रों में आरएलडी पार्टी का अच्छा खासा जो है दमखम है, तो उसी के सहारे ये गठबंधन चल रहा है। अगर जाट सीटें जो टॉप टेन जाट सीटें जो उत्तर प्रदेश में है वो सहारनपुर, कैराना, बागपत, मुरादाबाद, मथुरा, आगरा, मेरठ, बिजनौर, मुजफ्फरपुर, अलीगढ़, जहां जाट बहुल इलाके है वहां पर किसान बहुल क्षेत्र माना जा रहा है और असलियत है भी यही। तो इन क्षेत्रों में लगभग आरएलडी का बहुत ही अच्छा दमखम है। और जाट और किसान जिस प्रकार से किसानों के तीन अध्यादेश के खिलाफ उठ खड़े हुए थे, जिसमें राकेश टिकैत व नरेश टिकैत ने अहम भागीदारी निभाई थी और खुले तौर पर आरएलडी पार्टी का साथ दिया था, उससे अखिलेश यादव को बम्पर फायदा होने जा रहा है। किसान और जाट लैंड की करीब नब्बे सीटों पर सेंधमारी ये गठबंधन करना जो है चाह रहा है। अगर नब्बे में से साठ सीटें भी अखिलेश यादव को आ जाती है तो कोई भी सत्ता से जो है सत्ता प्राप्त करने से कोई भी नहीं रोक सकता। हालांकि भारतीय जनता पार्टी को इन क्षेत्रों में दो हज़ार सत्रह के विधानसभा चुनाव में फायदा जरूर हुआ था, लेकिन इस वक्त भाजपा के खिलाफ में जाट और किसान खड़े हुए हैं, उन्हें वोट मिलना बहुत ही मुश्किल है। आपको पता है कि उत्तर प्रदेश में जाट बहुल क्षेत्रों में जहां पर संजीव बलियान को भेजा था, जो भाजपा के केंद्रीय मंत्री के साथ साथ जाट नेता भी हैं, उनका भी जाट व किसानों ने जमकर विरोध किया था, जिसके कारण उन्हें मजबूरन गाड़ी लेकर वहाँ से खिसकना पड़ा था। तो 60 से 90 सीटों पर सेंधमारी ये गठबंधन कर रहा है। फिर है यूपी में यादव वोट। यादव वोट की बात करें तो 2007 और 2012 की बात करते हैं 2014 की भी बात करेंगे तो बहत्तर और छियासठ परसेंट, बहत्तर दो हज़ार सात में अखिलेश यादव को मिला था 2012 में छियासठ परसेंट जो है वोट यूपी में अखिलेश यादव को प्राप्त हुआ था। और बसपा को सात ग्यारह, भाजपा को 2007 में पाँच और 2012 में नौ, इस प्रकार यानी जो यूपी में जो यादव बेल्ट है वहाँ पर अखिलेश यादव का दमखम है। करीब 40 से 50 सीटें जो है इस प्रकार ये यादव बेल्ट की ओर अपनी खींचने में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। आपको बता दें कि यादव बेल्ट पर दूसरी पार्टी बहुत कम ही सेंधमारी करती है, जिसका भरपूर फायदा अखिलेश यादव उठाते हैं। और इसके साथ साथ जो जाट और किसान बहुल क्षेत्र अब उनके साथ जुड़ गया है, उससे उनकी मजबूती और बनी है। और अगला फॉर्मूला है ब्राह्मणवाद। उत्तर प्रदेश में जब से योगी सरकार आई है तब से लेकर अब तक ब्राह्मणों ने भाजपा का विरोध जबरदस्त किया है। भरपूर विपक्ष ने इसका फायदा भी उठाया है। हालाँकि 2014-2009 में आप देख सकते हैं उत्तर प्रदेश में कांग्रेस के साथ ब्राह्मण इकतीस और ग्यारह प्रतिशत से, ब्राह्मण जो है बीजेपी के साथ 2009-2014 में तिरपन और बहत्तर प्रतिशत थे और बीएसपी के साथ नौ और पाँच प्रतिशत, एसपी के साथ जो समाजवादी पार्टी है उनके साथ पाँच और पाँच प्रतिशत थे। अब की बार भारतीय जनता पार्टी को ब्राह्मणों का विरोध का सामना करना पड़ सकता है। पिछले योगी के शासनकाल में ऐसा ही देखने को मिला, काफी ब्राह्मण नेता भाजपा के विरोध में उठ खड़े हुए थे, जिसके कारण भाजपा विधायकों को, जो ब्राह्मण विधायक थे, उन्हें भी सोचने पर विवश कर दिया था। कहीं ना कहीं यदि ब्राह्मण ने ये मन बना लिया कि उत्तर प्रदेश में भाजपा को हराना है, उनके साथ जो कंपटीशन कर रही है इस वक्त, जो कंपटीशन कर रही है वो है समाजवादी पार्टी। यदि ब्राह्मणों का 20 प्रतिशत वोट बैंक भी समाजवादी पार्टी को आ जाता है, इससे बहुत बड़ा फायदा समाजवादी पार्टी और आरएलडी को हो सकता है। फिर है, आपको बता दें कि जो उत्तर प्रदेश की ब्राह्मण बहुल जो सीटें हैं उसमें कानपुर, चंदौली, देवरिया, बलरामपुर, बस्ती, संत कबीर नगर, गोरखपुर, जौनपुर, वाराणसी, अमेठी, महाराजगंज, प्रयागराज। आपको बता दें कि जो जिला पंचायत चुनाव हुए थे उसमें ज़बरदस्त हार जो भाजपा सोच भी नहीं सकती थी, गोरखपुर में भी हुई थी, वाराणसी में भी हुई थी और प्रयागराज जैसे क्षेत्र में भी भाजपा को हार का सामना करना पड़ा था। कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी को भरपूर फायदा हुआ था। और मुस्लिम सीट की बात करते हैं, वैसे तो उत्तर प्रदेश में करीब एक ऐसी सीटें हैं जहां पर मुस्लिम बहुल क्षेत्र माना जाता है। और आपको बता दें कि मुस्लिम जो 2017 में भाजपा को वोट दे दिया था, लेकिन अब की बार भाजपा को वोट मिलना बहुत ही मुश्किल है। 2017 के चुनाव में मोदी का चेहरा था, योगी का चेहरा नहीं था। योगी को मुसलमान अलग चेहरे से देखते हैं, मोदी को अलग चेहरे से देखते हैं। और उसके साथ साथ जो दिल्ली, पश्चिम बंगाल और असम में देखा गया कि जहाँ जहाँ मुस्लिम बहुल आबादी थी, वहाँ पर भारतीय जनता पार्टी का सुपड़ा साफ हो गया। असम और पश्चिम बंगाल में करीब एक सीटें मुसलमानों की थी, वहाँ पर एक की एक सीटों पर जो है मुसलमानों ने भाजपा को हराने का कार्य किया है। तो बात करें तो आप देख सकते हैं कि मुस्लिम बहुल जो क्षेत्र है उसमें बिजनौर, मुजफ्फरपुर, अमरोहा, नगीना, रामपुर, बहराइच, श्रावस्ती, बरेली, संभल, मुरादाबाद, कैराना, मेरठ, सहारनपुर। आपको ये बता दें कि ज़्यादातर मुसलमान हमेशा से ही समाजवादी पार्टी के साथ रहे हैं। आजम खान से लेकर बड़े बड़े नेताओं को जो है मुसलमानों नेताओं को समाजवादी पार्टी ने उठाया भी है। तो एक सीट यदि मुसलमानों की अगर उसमें से नब्बे सीट भी आ जाती है तो समाजवादी पार्टी अपनी सरकार बना सकती है। हालाँकि जो पूरे हिंदुस्तान में जो चल रहा है वो ये है कि भारतीय जनता पार्टी को हराने के लिए जो कंपटीटर है, पार्टी है, जो कंपटीशन में लगी हुई है, उनको मात दे सकती है, वो जो विपक्ष का सारा वोट बैंक उसी पार्टी को जाता है, जिसके कारण भाजपा की हार हो जाती है। पश्चिम बंगाल में भी यही हुआ था, दिल्ली में भी यही हुआ था, वह अन्य राज्यों में आप देख सकते हैं। हालाँकि भारतीय जनता पार्टी जीत के दावे ठोकती है कि अब की बार 300 पार, अब की बार 200 पार, अब की बार 400 पार, लेकिन इन दावों में असलियत नहीं है। और इसके साथ साथ बता दें कि मुस्लिम आबादी को देखकर ओवैसी भी अपनी पार्टी उत्तर प्रदेश में बनाने जा रहे हैं। लगभग बना तो ली है, लेकिन उम्मीदवार भी उतारेंगे, लेकिन उसका कितना नफ़ा नुकसान होगा ये देखने वाली बात होगी। वहीं यदि मायावती की बात करें तो मायावती का वोट बैंक अब की बार बहुत बिखराव की स्थिति में आ चुका है, क्योंकि चंद्रशेखर रावण जो है अब की बार अपनी नई पार्टी बनाई और जो चंद्रशेखर रावण का वोट बैंक है वही वोट बैंक मायावती का है। आपस में वोट बैंक डिवाइड होंगे, जिसका पूरा नुकसान मायावती और चंद्रशेखर रावण को होगा। कहीं ना कहीं अखिलेश यादव जिस फॉर्मूले के तहत ये चुनाव लड़ रहे हैं, किसान vote bank, Jat vote bank, ब्राह्मण वोट बैंक, यादव वोट बैंक और मुसलमान वोट बैंक, इससे कहीं ना कहीं वे कह सकते हैं कि 240 सीटों को कवर कर रहे हैं। अगर 240 सीटें अच्छी प्रकार से उन्होंने इस गठबंधन के तहत चुनाव में अच्छी लीड कर ली, प्रचार प्रसार अच्छा कर दिया, अच्छा मुद्दा उठ गया, तो कहीं ना कहीं फिर से उत्तर प्रदेश में अखिलेश सरकार बन सकती है। आपको बता दें कि ओपिनियन पोल और ओपिनियन पोल में व सर्वे में विभिन्न प्रकार की रिपोर्ट आती है, लेकिन जो असलियत सर्वे है वो रियल रिजल्ट के तौर पर प्राप्त होता है, उसी को ध्यान में रखिएगा और हमारे साथ बने रहिएगा। उत्तर प्रदेश के तमाम सियासी गणित को आपके सामने प्रदर्शित करेंगे। आपसे आग्रह है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप में, और लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।